BJP social media से सरकार तक पहुंचने वाली पार्टी है। जिस तकनीक का इस्तेमाल करके गद्दी मिली, अब वही तकनीक उन्हीं के खिलाफ खड़ी हो रही है। आपका Facebook, twitter या INSTAGRAM बंद होने वाला था, लेकिन हुआ नहीं है। अगर बंद हो जाए तो फिर सब लोग एमएक्स टकाटक पर वीडियो बनाइएगा। समय और सरकार को इसी की दरकार है कि आप उन्हीं की बजाई धुन पर नाचिए। चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं हूं pragya mishra, अपने सबसे प्यारे हिंदुस्तान की एक पत्रकार हूं। बताइए, twitter पर लोग बहुत चिल्ला रहे थे कि हिंदुस्तान की सरकार पाकिस्तान से तुलना क्यों करती है। करनी ही है तो चीन से करो, उसकी शिक्षा का स्ट्रक्चर देखो, उसकी रक्षा का स्ट्रक्चर देखो, उनकी इकोनॉमी देखो, उनकी टेक्नोलॉजी देखो। बताइए, ये twitter वाले सरकार को सिखाने चले थे और अब जब सरकार ने चीन से सीख लिया है तो खुद मेमने की तरह मिमिया रहे हैं। हाय दैया, ये तानाशाही है, मेरा twitter बंद ना हो, हाय दैया मेरा Facebook ना बंद हो जाए, हाय दैया INSTAGRAM को हमारी उम्र लग जाए। देश में twitter की नहीं चलेगी, देश हमारी सरकार से चलता है, इसीलिए देश सरकार से चलेगा। twitter पर सवाल पूछ पूछ कर खुद को बड़ा तीस मारखा समझने लगे थे, अब आएगा ऊंट पहाड़ के नीचे। twitter ने कहा कि वो बोलने की आज़ादी के खतरे से डरे हुए हैं, उनको तीन महीने और चाहिए। सरकार की नहीं मानी तो आज नहीं तो कल twitter Facebook भारत में बंद हो जाएगा। जब twitter बंद हो जाएगा तब फिर से टीवी के जरिए पॉजिटिविटी घर घर में घुसेड़ी जाएगी। इस twitter ने लाशें, श्मशान, ऑक्सीजन और गंगा में तैरती लाशें दिखा दिखाकर पॉजिटिविटी की सप्लाई ही रोक दी थी। देश में जितना पॉजिटिव नेशनल टीवी news है ना, उतना पॉजिटिव तो कोरोना भी नहीं है भैया। हिंदुस्तान के टीवी की खासियत है कि वो कुछ भी कर सकता है। गाय से ऑक्सीजन निकाल सकता है, नोट में चिप निकाल सकता है, BJP प्रवक्ता की गैरहाजिरी में उसकी कमी पूरी कर देता है। twitter Facebook ना हो तो फिर हिंदुस्तानी स्वदेशी news कोरोना को भारत से जड़ से खत्म कर सकता है, ऑक्सीजन का अकाल दूर कर सकता है। लेकिन twitter अपने आगे लोगों को टीवी की सुनने ही कहाँ देता है। पूरी दुनिया में लोग नौकरी ज्वाइन कर रहे थे, स्टार्टअप ज्वाइन कर रहे थे, लेकिन भारत में ये दोनों चीजें नहीं थी। तो लोग twitter ज्वाइन किए ले रहे थे, नौकरी मांग रहे थे। बताओ, twitter मांगने की जगह है क्या? भारत के लोगों ने हमेशा दान किया है, दिया है, लेकिन अब मांगने की परंपरा शुरू कर दी है। नौजवान नौकरी मांग रहे हैं, किसान हक मांग रहे हैं। ये मंगतों का देश है क्या? इससे बड़ी बदनामी हो रही है हमारी। twitter इतना बड़ा हो गया है कि टीवी वालों की twitter पर पेशी लग जाती है। twitter ने ऐसे ऐसे दुशासन पाल रखे हैं जो चुटकी में टीवी का चीरहरण कर देते हैं, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री को भी नहीं छोड़ रहे हैं। twitter को सब कुछ करना चाहिए था, लेकिन हिंदुस्तान की सरकार से सवाल नहीं करना चाहिए था। जहां लगता कि ऑक्सीजन की कमी से किसी का बाप, किसी की मां मर गई है और वो सरकार को गाली देने का मन बना रहा है, तो उसका अकाउंट तुरंत ब्लॉक कर देना चाहिए था। लेकिन twitter कहता है कि सवाल पूछना जनता का अधिकार है। जो अधिकार की बात करता है वो आखिरी दिन गिनने लगता है। twitter भी गिन रहा है।
twitter को बिल्कुल क्लियर और साफ दिमाग में बिठा लेना चाहिए कि भारत में रहना होगा तो राधे राधे कहना होगा, नहीं तो दाना पानी बंद। भारत सरकार ने नियम कानून देश हित में बनाए होंगे ना। विदेशी कंपनी होकर भारत में व्यापार करके भारत के लोगों को बर्बाद करना चाहती है, बताइए, उनको विद्रोही बनाना चाहती है। हम दूसरी ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं खड़ी होने देंगे ना। अब जो होगा वो स्वदेशी ही होगा। इस twitter की हिम्मत तो देखिए, इसने संबित पात्रा के ट्वीट को मैनिपुलेटेड कंटेंट कह दिया। twitter पर कोई ठीक ठाक अधिकारी बिठाओ भैया, जो संबित पात्रा को नहीं जानता वो क्या जानता होगा। एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा, फिर भी कहता है कि हमारी पॉलिसी सबके लिए एक जैसी है। twitter को संबित पात्रा और कंगना में कोई अंतर ही नजर नहीं आता है। बड़े पर्दे और छोटे पर्दे के कलाकारों को पहचानता ही नहीं है। फिर क्या था, भारत में twitter के दफ्तर पर पुलिस ने रेड मार दी। सरकार का बस इतना ही कहना है कि जो हमारे नियम कानून है वो मान लो भैया, बस हमको और कुछ नहीं चाहिए। दूधो नहाओ पूतो फलो, हमसे कोई मतलब कहाँ भैया। सरकार ने 26 मई तक की आखिरी डेट दी थी, लेकिन twitter और दूसरे मीडिया प्लेटफॉर्म ने अभी तक अधीनता स्वीकार नहीं की है। ये माना जा रहा है कि जो नहीं झुकेगा वो तोड़ दिया जाएगा। देखिए, भारत की सरकार ने 25 फरवरी 2021 को भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स एवं आईटी मंत्रालय की तरफ से डिजिटल कंटेंट को रेगुलेट करने के लिए सभी सोशल मीडिया कंपनियों को 3 महीने के भीतर में ऐसे अधिकारी नियुक्त करने को कहा था जो भारत में ही रहते हों, उनका कंटेंट रेगुलेट करें और उनके फोन नंबर वगैरह हो, नाम हो, खोजने पर मिल जाए। ऐसा थोड़ी है कि twitter चल रहा है, अमेरिका से कुछ हुआ तो कोरोना के समय में प्लेन पकड़कर आदमी अमेरिका चला जाए। भारत में लोगों के पास दूसरे भी काम है। twitter कहता है कि हम डरे हुए हैं, हमको अपने भारत में बैठे कर्मचारियों की बड़ी चिंता है। अगर नियम नहीं माने गए तो कंपनियों के इंटरमीडिएटरी स्टेटस को खत्म किया जा सकता है और twitter Facebook पर कुछ ऊंच नीच हुआ तो आपराधिक कार्रवाई भी की जा सकती है। सब सोशल मीडिया कंपनियों को कंप्लायंस अधिकारी नियुक्त करने होंगे, मतलब कि जो कंप्लेन यानी समस्या वमस्या सुने और सुलझाएं भी, आपत्तिजनक कंटेंट की निगरानी करें, जिसकी कंप्लेन की जाए और कहा जाए कि ये आपत्तिजनक सामग्री है, इसको डिलीट करो तो तुरंत डिलीट भी कर दे। आचार संहिता के उल्लंघन की शिकायतें भी सुनेंगे, मतलब चुनाव में भी मुकदमा लिखवाने में ये नियम काम आने वाले हैं। कुछ भी जो सरकार की नजर में उल्टा पुल्टा होगा वो सब सरकार चाहेगी तो डिलीट करवा देगी, हटवा देगी। जब twitter का, Facebook का, INSTAGRAM का अधिकारी भारत में बैठकर समस्या सुनेगा और सरकार की सुनेगा तब भारत महान बनेगा। अभी ये जो लोग सब चिता विता जलते हुए, गंगा में लाशें बहते हुए, रेत में दबी लाशों को देखते हुए उनकी फोटो वीडियो डालकर देश को बदनाम कर रहे हैं, तब देखते हैं कहाँ जाते हैं। देश हित की बात सबको माननी तो पड़ेगी। चलते हैं, राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद।